नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका खुशियों के त्यौहार में। यहाँ हम त्यौहार की तैयारी से पूजा की थाली तक का सफ़र पूरा करेंगे। आज की वीडियो में जानिए चित्रगुप्त महाराज की पूजा की saral vidhi. लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर ले और कमेंट में जय चित्रगुप्त महाराज लिखना ना भूलें। मशी भाजन संयुक्तश्चरसित्वं महीतले लेखनी कटनी हस्त चित्रगुप्त नमस्तुते। चित्रगुप्त नमस्तुभ्यं लेखाक्षरदायकम कायस्थ जाति मासाद्य चित्रगुप्त नमस्तुते। हिंदी पंचांग के अनुसार कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की द्वितीय tithi के दिन चित्रगुप्त पूजा होती है। इस दिन को यम द्वितीया भी कहते हैं, जो भाई दूज के नाम से प्रसिद्ध है। देवताओं के लेखपाल चित्रगुप्त महाराज मनुष्य के पाप पुण्य का लेखा जोखा रखते हैं। कार्तिक शुक्ल द्वितीय को नई कलम या लेखनी की पूजा चित्रगुप्त जी के प्रतिरूप के तौर पर होती है। कायस्थ या व्यापारी वर्ग के लिए चित्रगुप्त पूजा के दिन से ही नववर्ष का आगाज माना जाता है। भगवान चित्रगुप्त को देवलोक धर्म अधिकारी भी कहा गया है। इसके साथ ही इनका संबंध लेखन कार्य से भी है। इसी कारण से इस दिन कलम और दवात की भी पूजा की जाती है। भगवान चित्रगुप्त का वर्णन पद्म पुराण, स्कंद पुराण, ब्रह्म पुराण, यम संहिता व याज्ञवल्क्य स्मृति सहित कई ग्रंथों में मिलता है। कहते हैं इस दिन भगवान चित्रगुप्त का स्मरण करने से कार्य में उन्नति, आकर्षित वाणी और बुद्धि में वृद्धि का वरदान प्राप्त होता है। चित्रगुप्त महाराज की सरल पूजा विधि। प्रातःकाल स्नान करने के बाद पूर्व दिशा में बैठकर एक चौक बनाएं। वहां पर चित्रगुप्त महाराज की तस्वीर स्थापित करें। सबसे पहले चित्रगुप्त महाराज का आवाहन करें। दोनों हाथ जोड़कर प्रभु चित्रगुप्त जी से प्रार्थना कीजिए कि हे प्रभु, जब तक मैं आपकी पूजा करूं तब तक प्रभु आप यहाँ विराजमान रहिए। अब कहिए, हे प्रभु चित्रगुप्त देव, आपका सेवक आपके समक्ष यह आसन समर्पित करता है, कृपया इसे स्वीकार करें। अब पाद्य अर्पित करें। हे प्रभु चित्रगुप्त, आपके चरण कमल धोने के लिए मैं जल समर्पित करता हूँ, इसे स्वीकार करें। अब आचमन करें। हे देवाधिदेव प्रभु चित्रगुप्त भगवान, यह पवित्र जल आचमन के लिए प्रस्तुत करता हूँ, इसे स्वीकार करें। अब स्नान करें। हे सनातन देव, आप ही जल है, पृथ्वी है, अग्नि और वायु है। यह सेवक जीवन रूपी जल आपके स्नान हेतु समर्पित करता है, इसे स्वीकार करें। अब वस्त्र अर्पित करें। हे देवाधिदेव प्रभु चित्रगुप्त जी, आपके चरणों में यह सेवक तुच्छ वस्त्र भेंट करता है, इन्हें स्वीकार कीजिए। अब पुष्प चढ़ाएं।
हे परम उत्तम दिव्य महापुरुष प्रभु चित्रगुप्त भगवान, आपके श्री चरणों में यह सेवक सुगंधित पुष्प अर्पित करता है, इन्हें स्वीकार कीजिए। अब धूप दिखाएं। हे अंतर्यामी देव, आपके श्री चरणों में यह सेवक सुगंधित धूप प्रस्तुत करता है, इसे स्वीकार कीजिए। अब दीप दिखाएं। हे देवादिदेव, उत्तम प्रकाश से युक्त अंधकार को दूर करने वाला घृत एवं बत्ती युक्त दीप आपके श्री चरणों में प्रकाशमान है, इसे स्वीकार कीजिए। अब नैवेद्य चढ़ाएं। हे प्रभु चित्रगुप्त जी, आपके श्री चरणों में स्वादिष्ट शुद्ध मधुर फलों से युक्त नैवेद्य समर्पित करता हूँ, इन्हें स्वीकार कीजिए। फल, मिठाई और विशेष रूप से इस दिन के लिए बनाया गया पंचामृत, जो कि दूध, घी, कुचला, अदरक, गुड़ और गंगा जल से बनता है, और पान सुपारी का भोग लगाएं। तांबुल एवं दक्षिणा चढ़ाएं। हे प्रभु चित्रगुप्त जी, आपके श्री चरणों में तांबुल एवं दक्षिणा समर्पित करता हूँ, इन्हें स्वीकार कीजिए। विधि विधान से पुष्प, अक्षत, धूप, मिठाई, फल आदि अर्पित करने के बाद एक नई लेखनी या कलम उनको अवश्य अर्पित करें। कलम दवात की भी पूजा कर लें। लेखनी दवात की पूजन विधि। लेखनी दवात पर शुद्ध जल, रोली, चावल, पुष्प, जल आदि अर्पित करते हुए प्रभु चित्रगुप्त जी एवं धर्मराज जी का ध्यान कीजिए। ओम लेखनी देवते यह गच्छ में पूजा ग्रहण आवाहन करोमि। अब कथा सुने। कथा का लिंक ऊपर आई कार्ड में और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। अब परिवार के सभी सदस्य एक सफ़ेद कागज पर ऐपन व रोली से स्वास्तिक बनाएं। ऐपन बनाने के लिए चावल के आटे में हल्दी, घी, पानी मिला करके घोल बना लें। स्वास्तिक के नीचे पांच देवी देवताओं के नाम लिखे, जैसे श्री गणेशाय जी सहाय नमः, श्री चित्रगुप्त जी सहाय नमः, श्री सर्व देवता सहाय नमः आदि। इसके नीचे एक तरफ अपना नाम, पता व दिनांक लिखे और दूसरी तरफ अपनी आय व्यय का विवरण दें। इसके साथ ही अगले साल के लिए आवश्यक धन हेतु निवेदन करें, फिर अपने हस्ताक्षर करें। इस कागज और अपनी कलम को हल्दी, रोली, अक्षत और मिठाई अर्पित कर पूजन करें। अब श्री चित्रगुप्त जी का ध्यान करते हुए निम्नलिखित मंत्र का कम से कम ग्यारह बार उच्चारण करें। मशी भाजन संयुक्तश्च महितले लेखनी कटनी हस्त चित्रगुप्त नमस्तुते। चित्रगुप्त नमस्तुभ्यं लेखाक्षरदायकम कायस्थ जाति मा साध्यम चित्रगुप्त नमस्तुते। अब सभी उपस्थित बंधु श्री चित्रगुप्त जी की आरती व स्तुति गावे।
इसके पश्चात खुशीपूर्वक श्री चित्रगुप्त जी महाराज और श्री गणेश जी महाराज से अपने और अपने लोगों के लिए मंगल आशीर्वाद प्राप्त करते हुए शीश झुकाएं एवं प्रसाद का वितरण करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो हमें लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। अगर बेल नोटिफाई ना किया हो तो बेल नोटिफाई कर लें, इससे हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगी। यहाँ तक बने रहने के लिए आप सबका धन्यवाद। जय माता दी।